Hello students, welcome to my NB classes. आज वीडियो में क्लास है जिसका नाम है for the love of trees. इस आपको एक छोटा सा समरी बता देती हूँ। इस चैप्टर में जैसा कि से ही समझ में आ रहा है, for the love of trees मतलब कि ट्रीज से जिन लोगों को बहुत प्यार है उनके बारे में ये स्टोरी है। तो ये स्टोरी जो है बिश्नोईज के बारे में, बिश्नोईज एक प्रजाति का नाम है, तो उनके बारे में ये कहानी दिया गया है। बोलता है एक राजा थे महाराजा अभय सिंह, जो जोधपुर के रहने वाले थे। तो ये कहानी जो है 200 साल पहले की है। तो वो अपने नए पैलेस यानी कि महल के कंस्ट्रक्शन के लिए उनको कुछ लकड़ी का यूज़ करना था। तो सोल्जर्स लोग जाते हैं, कहीं आसपास एक गांव था जिसका नाम था खेजारली, ये गांव का नाम है, जहां पर बहुत सारे ट्रीज थे। तो सोल्जर्स लोग क्या करते हैं, वो गांव जाते हैं, वहाँ पर पेड़ काटने के लिए देखते हैं कि कौन सा पेड़ को हम लोग काट सकते हैं। तो सोल्जर्स लोग खेजारली गांव पहुंचते हैं और देखते हैं वहाँ बहुत सारे सुंदर सुंदर पेड़ हैं। तो वो चाहते हैं उस पेड़ को काटे, लेकिन जैसे ही वो उस पेड़ काटने जाते हैं तभी एक लेडी जिनका नाम अमृता देवी है वो उस पेड़ को नहीं काटने देती है। तो सोल्जर्स बोलता है ये महाराजा का हुक्म है, हमें पेड़ काटने दो। तो ये लेडी नहीं मानती है। तो ये आदमी क्या करता है, सोल्जर्स उस पर एक्स चलाता है, मतलब उसकी हत्या कर देता है। और इसके साथ साथ अमृता देवी की जो तीन बेटी है उन्हें भी पेड़ बचाने के लिए अपना सेक्रीफाइस देना पड़ा, मतलब योगदान देना पड़ा। मतलब उन्हें भी इनकी ये अमृता देवी और उनकी बेटियों को भी अपना जान गंवाना पड़ा, सिर्फ ये पेड़ के के लिए, मतलब इन्हों इन्हें पेड़ से बहुत प्यार था। तो ये बात जो है जब पता चला कि अमृता देवी की मृत्यु हो गई तो उस गांव में पूरा एकदम हलचल मच गया कि ये अमृता देवी का जो मौत हुआ है, जो सोल्जर्स के कारण उनकी जो मृत्यु हो गई है, तो ये गांव में पूरा सनसनी फैल गई। तो सभी वहाँ के जो लोग थे वो राजा के पास पहुँचे। जब राजा को ये सब बात पता चले कि उनके सोल्जर्स के कारण उन्होंने अपना योगदान दिया, सेक्रीफाइस किया अपना लाइफ से और उनकी बेटियों ने, तो जनता जो है न्याय मांगने आए थे उस राजा से, यानी कि महाराजा अभय सिंह जो जोधपुर के थे। तो महाराजा बोले कि ठीक है, जिन उनकी जो मृत्यु हुई है तो उनके बदले हम कंपे as a compensation gold coins दे देंगे, तो लेकिन आगे से जो है ट्रीज़ को जो काटना वो बैन कर दिया जाएगा। ऐसा राजा ने कहा कि ट्रीज़ आगे से कटाई, उसकी कटाई नहीं होगी और एनिमल्स की भी हंटिंग नहीं होगी। तो ऐसा राजा विश्वास दिलाए। तो उसके बाद से क्या हुआ, खेजारली के जो लोग थे, वहाँ जो गांव के जो लोग थे वो बहुत ही हैप्पीली फिर अपना लाइफ जीवन व्यतीत करने लगे। तो चलिए अब मैं आपको इसका क्वेश्चन आंसर बताने वाली हूँ। तो उससे पहले मैं आपसे आपसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि आप मेरे इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें, ताकि जिनको भी इस क्वेश्चन आंसर में मदद चाहिए, हेल्प चाहिए, तो अपने अपने फ्रेंड्स को इस वीडियो की मदद से हेल्प कर सकते हैं।
तो आप सब्सक्राइब इसलिए करें ताकि आपको मेरे हर एक वीडियो का नेक्स्ट अपकमिंग नोटिफिकेशन मिल जाए कि मैंने उस चैप्टर का वीडियोस बना दिया है। तो इसीलिए मुझ मैं मैं कहना चाहती हूँ कि आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। तो चलिए शुरुआत करते हैं इसका question answer. First question, question number one, for what reason were the king's soldiers sent to the region of Khejarli? किस कारण से राजा के सोल्जर खेजारली क्षेत्र में पहुंचे? Answer is Maharaja Abhay Singh required wood for the construction of his new palace and so to say so sent his to cut trees in the nearby region of Khejarli which had a large number of trees. Maharaja Abhay Singh को अपने पैलेस महल के कंस्ट्रक्शन के लिए कुछ लकड़ियों की ज़रूरत पड़ी, तो इसीलिए उन्होंने अपने सोल्जर्स को ट्रीज काटने के लिए पास के ही किसी गांव में भेजा, जो कि उन्हें बहुत सारे क्वांटिटीज़ में लकड़ियाँ चाहिए थी। Question number two, mention nature sorry Mother Nature gives freely of herself and the Bishnois to preserve her selflessly. Is the statement true? Give reason. बोलता है कि जिस तरह से मदर नेचर हम लोग को सब कुछ प्रदान करती है, उसी तरह बिश्नोईज भी बिना स्वार्थ के मदर नेचर यानी कि प्रकृति को प्रिजर्व करके रखते थे। तो क्या ये स्टेटमेंट सही है? और ये तो रीज़न दीजिए। Yes, the given statement is true. The Bishnois did all that possible to care for Mother Nature. They used simple plows, get only cows and buffaloes as the rearing of sheep and goats would devour the desert vegetation. They did not sell dairy products, nor did they raise sheep or goods for slaughters. Now come to question number 3. Bring out an example of corruption from the story. Answer is, the king's soldiers were corrupt men. When Amrita Devi stopped them from cutting the trees, they told her that she would have to give them money as bribe if she wanted the trees to be spared. Now come to question number 4. Did the sacrifice of the martyrs go in vain? Pick lines from the story as evidence. No, the sacrifices of the martyrs, martyrs मतलब जो शहीद हो गए हैं, martyrs did not go in vain. Vain मतलब व्यर्थ। When the news of the villagers' sacrifice reached the king, he regretted his action and promised to compensate. The villagers requested the king to ban cutting of trees and hunting of animals, and their wish was granted. Now I am going to tell you about the cows and sequences. Now come to question number A. The region of Khejarli had trees in abundance. इसका काउज क्या होगा?
The Bishnoi living in the region of Khejarli took very good care of their land and environment. Consequence क्या होगा इसका? The king's soldiers were sent to cut trees to gather wood for the construction of his new palace. Number B. Amrita Devi was ready to sacrifice her life. Cows. The king's soldiers had come to cut trees in large number. Consequence, the merciless soldiers struck Amrita Devi with his axe and killed her. Now come to question number C. The king and, and the cutting of trees and hunting of animals in the region of Khejarli. Now the cause is the king heard about how the villagers were sacrificing their lives for the sake of saving the trees. Consequence, the Bishnois live happily and World Environment Day is celebrated every year on 5th June to remember their heroes. Now, अब मैं आपको इसका 6 number choose the correct answer to complete the sentences बताने वाली हूँ। Number A, the fields were plowed with simple ploughs because answer is that would not do much damage to the delicate ecosystem of their area. Number B, the soldiers found the village of the Bishnois amazing because answer is the villagers were taking utmost care of their environment and land. Number C, Amrita Devi refused to give the soldiers money as bribe. Answer is it was against her principles and religious belief. Number D, Amrita Devi's daughter, answer is killed by the soldiers as the girls would not let them cut trees. Number E, when the king promised a compensation to the villagers, answer is they asked him to ban cutting of trees and hunting of animals instead. तो ये था बच्चों for the love of trees का क्वेश्चन आंसर और छोटा सा समरी भी। अगर आपको आपकी स्टडीज़ में हेल्प किया हो तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें और मेरा नेक्स्ट वीडियो के, आ, मेरे इस चैनल को देखते रहें। तब तक के लिए bye bye, have a nice day.